दोस्तों यदि आप भी बैंक का बढ़ोदा के ग्रहक हैं तो आपके लिए एक बहुती बड़ी खुश ख़बरी है कि अब आप 5000 रुपे तक के बिल का पेमेंट अपनी घड़ी से ही कर सकते हैं इसके लिए आपको ना तो किसी काट की जरूत पड़ेगी और ना ही किसी तरह का पिन डालने की जरूत पड़ेगी आप अपने घड़ी को डायरेक्ट POS मसीन के पास लेकर जाएंगे और आपके बिल का पेमेंट हो जाएगा तो यह घड़ी कौन सी है इसे कहां से लेना है आज की इस फीडियो में हम लोग इसी के बारे में जानेंगे दोस्तों ब्योबी वर्ल्ड एप में एक नया अपडेट आया है और यदि हम अपडेट करने से पहले ब्योबी वर्ल्ड अप्लिकेशन में लोगिन करते हैं तो यहां पहले नमर पर दिया है compare and swap दूसरी नमर पर दिया है credit score और तीसरी नमर पर दिया है investment and earn जब हम वर्ल्ड अप्लिकेशन को अपडेट कर देंगी तो यहां तीसरी नमर पर एक और आप्सन जूड जाएगा जिसका नाम है व्यरेबल डिवाइज तो चली सबसे परले हम व्योबी वर्ड अप्लिकेशन को अपडेट कर लेते हैं तो सबसे परले हम अपने मोईल में Google Play Store को ओपन करेंगे और यहां पर साच करेंगे व्योबी वर्ड देखिए व्योबी वर्ड में यह नया अपडेट 20 जूलाई को आ प्राम्यार से ओपन कर लेंगे और इसमें लोगिन पी इंडाल कर लोगिन हो जाएंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं पारले नमर पर दिया है compare and swap दूसरे पर दिया है credit score और तीसरे पर यहां एक और आपसन जूड़ गया है wearable device इसी wearable device के जरिए हम अपने लिए एक smart watch purchase करेंगे तो चलिए wearable device पर हम क्लिक करते हैं और उसके आगे का process देख लेते हैं देखिए यहां पर दिया है what is wearable यानि wearable क्या है wearable एक ऐसा device है जिसे आप smart watch की तरह अपने हाथों में पहुंच सकते हैं इस wearable device से बीना card या बीना pin के ही बिल का payment किया जा सकता है बिल का payment करने के साथ इसाथ आपके heartbeat को भी बताएगा यानि इस wearable device के जरिए आप cardless payment तो करी सकते हैं इसके साथ इसाथ अपने स्वास्त पर भी ध्यान रख सकते हैं यहां नीचे लिखा है date started इस पर क्लिक करते हैं देखिए यह है wearable device जो की एक smart watch है इस wearable device को खड़िदने के लिए यहां लिखा है purchase इस पर क्लिक करेंगे देखिए यहां पर इस खड़ी का नाम लिखा है go q second smart vital plus इसके बारे में और जानने के लिए यहां पर एक आई का सिंबल दिया है यहां इस पर क्लिक करते हैं इस smart watch से आप 5000 रुपे तक के bill का payment cardless कर सकते हैं तो वह भी without pin के आपको इसमें pin डालने के जरूरत नहीं पड़ेगी और यहां नीचे लिखा है daily limit for number of cardless transaction इस 5 यानि 5000 रुपे तक आप daily payment कर सकते हैं और चादे चादे आप 5 बार में कर सकते हैं आप चाहें तो इस घड़ी से एक रही बार में 5000 रुपे का payment कर ले या फिर 11000 रुपे करके पांज बार आप इस घड़ी से payment कर सकते हैं इस घड़ी से आप cardless transaction तो कर सकते हैं, लेकिन इस घड़ी से आप पैसे नहीं निकाल सकते हैं, क्योंकि यहां देखे लिखा है cash withdraw is not allowed, छलिए okay पर क्लिक करते हैं, यहां पर account holder का नाम तथा पूरा address दिया है, जब आप इस घड़ी को यहां से purchase करेंगे, तो आपके घर के address पे होना है, हमारे इसी account से पैसे debit होंगे, और यहां सबसे नीचे दिया है, इसका term function condition, तो इसमें हम check mark कर देंगे, उसके बाद submit पे click करेंगे, ओफो, देखिए, यहां प्लिखा गया, you don't have sufficient balance in your account, यानि इस घड़ी का जो price है, 3.499 विपे, उतना पैसा अभी मेरे account में नहीं ह है, इसलिए मैं अभी इस घड़ी को purchase नहीं कर सकता हूँ, लेकिन यह लिए आपके account में उतना balance होगा, तो आप यहीं से इस घड़ी को purchase कर सकते हैं, जब यह घड़ी आपके पास आ जाएगी, तो आपको इस घड़ी को on करके, वियोवी वर्ट अप्लिकेशन में login करना है, और वेरेबल डिवाइस में जाकर इस घड़ी को वियोवी वर्ट से लिंक कर देना है, उसके बाद जब भी आप कहीं purchase करने जाएगे, और वहाँ पर NFC Enable QS Machine लखाओगा, तो आप अपने घड़ी को NFC Enable QS Machine के पास मातर ले कर जाएगे, तो आपके बिल का payment हो जाएगा, तता इस घड़ी से किसी भी तरह के बिल का payment कैसे करना है, इसका मैं आपनों को practical करके दिखाऊँगा, तो ये वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरू बताइएगा, अगर ये वीडियो पसंद आया हो, तो वीडियो को लाइक कर दें, हमारे चैनल पर पह